कैसा डर है जो दिन निकल गया, अभी तो पूरी रात बाकी है। यूं ही नहीं हिम्मत हार सकता मैं, अभी तो कामयाबी से मुलाकात बाकी है। नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में करेंगे हम तेरह दिसंबर के सभी महत्वपूर्ण Current Affairs पे और आज की वीडियो में टोटल हम ग्यारह मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs चर्चा करेंगे और साथ में इनसे जुड़े जितने भी स्पेशल फैक्ट हैं उन पर पूरे डिटेल में चर्चा करेंगे। और देखिए, इस वीडियो के लास्ट में आपसे पांच क्वेश्चन पूछेंगे, तो आपको इन पांचों प्रश्नों के जवाब देने हैं, तो शुरू से लास्ट तक वीडियो में बने रहिए। और इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इसकी PDF फाइल भी डाउनलोड कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इस वीडियो के PDF लिंक मिल जाएगी। और अगर आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के Current Affairs को। देखिए, आज के Current Affairs का पहला प्रश्न है कि टाइम मैगजीन का PERSON OF THE YEAR 2020 किसे चुना गया है। देखिए, टाइम मैगजीन जब भी जो है ये PERSON OF THE YEAR चुनती है अपना जिस व्यक्ति को, उसका नाम जो है एग्जाम में जरूर पूछा जाता है। तो इस बार 2020 में time person of the year एक व्यक्ति नहीं बल्कि दो व्यक्तियों को संयुक्त रूप से चुना गया है। पहले का नाम है जोसेफ रॉबिनेट बाइडेन जूनियर और दूसरे का नाम है कमला हैरिस। देखिए, जो आपके जोसेफ रॉबिनेट बाइडेन जूनियर हैं ये भी हाल ही में अमेरिका के राष्ट्रपति चुने गए थे और कमला हैरिस जो है ये उपराष्ट्रपति चुनी गई थी अमेरिका की। तो कमला हैरिस को और जोसेफ रॉबिनेट बाइडेन जूनियर को, इन दोनों को संयुक्त रूप से जो है जो आपका टाइम मैगजीन अमेरिका का, इसका PERSON OF THE YEAR 2020 चुना गया है। देखिए, एक खास बात और है, देखिए इसके अलावा यानी कि इन दोनों के अलावा जो है टाइम पत्रिका ने कोरियाई पॉप ग्रुप बीटीएस को अपना एंटरटेनर ऑफ द ईयर और बास्केटबॉल स्टार लेब्रोन जेम्स को एथलीट ऑफ द ईयर और जूम के संस्थापक एरिक युआन को business person of the year चुना है अपना। तो यहाँ पे जितने भी फैक्ट मैंने बताए हैं इन सभी को आप नोट कर लीजिएगा। दूसरा प्रश्न है कि कृषि मंत्रालय के द्वारा किस राज्य को भारत का पहला हंड्रेड परसेंट जैविक केंद्र शासित प्रदेश घोषित किया गया। देखिए, भारत का जो पहला जैविक प्रदेश है ये आपका सिक्किम है, लेकिन यहाँ पे केंद्र शासित प्रदेश की बात हो रही है तो भारत का जो पहला हंड्रेड परसेंट जैविक केंद्र शासित प्रदेश बना है ये आपका है लक्षद्वीप। देखिए, लक्षद्वीप जो है ये सिक्किम के बाद भारत का दूसरा ऐसा राज्य है जिसे पूरी तरीके से जैविक घोषित किया गया है। और इस केंद्र शासित प्रदेश में यानी कि लक्षद्वीप में जो है अब जितने भी कृषि कार्य हैं ये बिना सिंथेटिक उर्वरकों के यानी कि जो आपके ये यूरिया वगैरह होते हैं तो बिना सिंथेटिक फर्टिलाइजर और कीटनाशकों के इस्तेमाल से की जाती है, यानी कि जैविक तरीके तरीके से जो है अब खेती की जा रही है कहाँ पे, लक्षद्वीप में भी। तो देखिए, सिक्किम भारत का पहला राज्य है जो कि जैविक राज्य घोषित किया गया था भारत के कृषि मंत्रालय के द्वारा। लेकिन यहाँ पे केंद्र शासित प्रदेश की हमने बात की, लक्षद्वीप पहला ऐसा केंद्र शासित प्रदेश है जिसको भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश घोषित किया गया, मतलब जैविक केंद्र शासित प्रदेश घोषित किया गया है। दोनों अंतर याद रखिएगा।
देखिए जो आपका लक्षद्वीप है ये जो है भारत के 36 द्वीपों में से छोटा केंद्र शासित प्रदेश है और इसमें 12 एलोट, 3 रीफ्स और 5 डूबे हुए बैंक, 10 आबाद द्वीप शामिल हैं। और देखिए जो आपका लक्षद्वीप है इसकी राजधानी है कावारत्ती और लक्षद्वीप के प्रशासक हैं वर्तमान में प्रफुल्ल खोड़ा पटेल। देखिए जो आपके प्रफुल्ल खोड़ा पटेल हैं ये वर्तमान में दादरा और नगर हवेली, दमन और दीव के प्रशासक हैं, लेकिन ये इसके साथ साथ अभी हाल ही में 5 दिसंबर 2020 को लक्षद्वीप के प्रशासक भी जो है इन्होंने मतलब प्रशासक का इन्होंने कार्यभार संभाला था। तो ये एक्स्ट्रा फैक्ट भी याद। और तीसरा प्रश्न है कि किस तिथि को भारतीय संसद पर आतंकवादी हमला हुआ था? देखिए 13 दिसंबर 2001 को भारतीय संसद पर आतंकवादी हमला हुआ था। देखिए भारत की जो संसद है इस पर आतंकवादी हमले में लश्कर ए तैयबा और जैश ए मोहम्मद नामक आतंकी संगठनों का हाथ था। और देखिए जो इंक्वायरी की गई थी सीबीआई के द्वारा, इसके बाद ये पता चला कि जो आपका ये आतंकवादी हमला था भारतीय संसद पर जो किया गया था, कब? 13 दिसंबर 2001 को। तो इसमें अफजल गुरु, शौकत हुसैन गुरु और अफसान गुरु और सैयद अब्दुल रहमान गिलानी की के जो है जुड़े होने की जानकारी मिली थी। तो अफजल गुरु को बाद में फांसी भी दी गई। और ये तिथि आज जो है मतलब इसको रिमेंबर किया जा रहा है, यानी कि 13 दिसंबर को रिवाइज किया जा रहा है, क्योंकि इस दिन जो है भारत के कई सारे जवान शहीद हो गए थे संसद पर इस आतंकी हमले को नेस्तो नाबूद करने में। तो आज 13 दिसंबर है और 13 दिसंबर 2001 को कौन सी घटना हुई थी? भारतीय संसद पर आतंकवादी हमला हुआ था। ये प्रश्न रिपीट हुआ एग्जाम में, तो इसलिए मैं आपको रिवाइज करा दे रहा हूँ। चौथा प्रश्न है कि एथनोलॉग द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार विश्व में सबसे अधिक बोली जाने वाली तीसरी भाषा कौन है? तो देखिए एथनोलॉग द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार जो आपका हिंदी है ये विश्व में सबसे अधिक बोली जाने वाली तीसरी भाषा है। देखिए एक आंकड़ा थोड़ा सा परिवर्तित कर लीजिएगा आप। अब तक जो है जो चीन की मंदारिन भाषा थी ये जो है दुनिया की सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा थी, लेकिन जो है अब ये चेंज हो गई है, अब ये दूसरे स्थान पर आ गई है। देखिए वर्तमान में जो आपका हिंदी भाषा है इसको कुल 637 मिलियन लोग जो है बोलते हैं, यानी कि इसका उपयोग करते हैं। और जो आपका ये लिस्ट तैयार किया गया है एथनोलॉग द्वारा, तो देखिए इस सूची में दूसरे स्थान पर आपका चीन का मंदारिन भाषा है, इसको कुल पूरी दुनिया में 1120 मिलियन लोग जो है बोलते हैं। और अंग्रेजी जो है ये विश्व की सबसे अधिक बोले जाने वाली भाषा बन गई है, इसको वर्तमान में कुल बारह सौ अड़सठ मिलियन लोग जो है बोलते हैं। तो अगर एग्जाम में पूछा जाए कि दुनिया की सबसे अधिक बोले जाने वाली भाषा कौन है वर्तमान में, तो यह भाषा कौन हो गई है? अंग्रेजी। और इसके बाद दूसरे नंबर पर चीन की मंदारिन भाषा है, तीसरे स्थान पर आपका हिंदी है। देखिए थोड़ा सा हम हिंदी के बारे में कुछ स्पेशल फैक्ट हम लोग जान लेते हैं। यहाँ पे बहुत सारे फैक्ट मैं आपको हिंदी के बारे में बता रहा हूँ। देखिए आजकल जितने भी एग्जाम हो रहे हैं लगभग सब में हिंदी के प्रश्न आ रहे हैं और यहाँ से बहुत सारे प्रश्न एग्जाम में पूछे भी जाते हैं, तो ध्यान से सुनते रहिएगा। देखिए हिंदी जो ये भारत की प्रमुख भाषा है और भारत की लगभग 40% जनसंख्या जो है ये हिंदी भाषा का प्रयोग करती है।
और 2011 की जनसंख्या के अनुसार तैंतालीस दशमलव छः तीन परसेंट भारतीय हिंदी भाषा का उपयोग मातृभाषा के रूप में करते हैं। ठीक है, कितने लोग मातृभाषा के रूप में हिंदी का प्रयोग करते हैं? तैंतालीस दशमलव छः तीन परसेंट। देखिए ये सारे आंकड़े अलग अलग हैं, यूनिक हैं। देखिए भारत में हिंदी भाषा को उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, दिल्ली, हिमाचल प्रदेश, चंडीगढ़, बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में बड़े पैमाने पर जो है बोला जाता है, इसका प्रयोग किया जाता है। और इसके अलावा विश्व की बात करें तो देखिए पाकिस्तान हमारा जो पड़ोसी देश है, पाकिस्तान, मॉरिशस और त्रिनिदाद, सूरीनाम में भी जो है हिंदी भाषा बोली जाती है। और अंग्रेजी और फिजियन के साथ ही जो आपका फिजी देश है, फिजी की राष्ट्रभाषा में भी हिंदी शामिल है। तो हिंदी जो है ये फिजी की राष्ट्रभाषा में भी शामिल है, याद रखिएगा। और जो आपका फिजी है, यहाँ पर फिजी बात अथवा फिजी हिंदी बोली जाती है। देखिए प्रत्येक वर्ष हम 14 सितंबर को राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाते हैं। ये तिथि भी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। 14 सितंबर को हम क्या मनाते हैं? राष्ट्रीय हिंदी दिवस। क्यों मनाते हैं? क्योंकि 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा ने हिंदी जो है ये अनुच्छेद 343 के तहत भारत की आधिकारिक भाषा चुना था। देखिए हिंदी भाषा को देवनागरी लिपि में लिखा जाता है। एग्जाम में प्रश्न क्या बनता है कि हिंदी को जो है किस लिपि में लिखा जाता है? तो हिंदी भाषा को देवनागरी लिपि में लिखा जाता है। अनुच्छेद 343 याद रखिएगा। हिंदी जो है ये अनुच्छेद 343 के तहत भारत की आधिकारिक भाषा चुनी गई थी कब? 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को। देखिए यहाँ पे जितनी लाइन है वहाँ से प्रश्न आपके तैयार होंगे। ठीक है, देखिए भारत में आधिकारिक रूप से हिंदी और अंग्रेजी को राजकीय कार्य के लिए उपयोग किया जाता है। ये सारे फैक्ट आपको याद होने चाहिए। पांचवा प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए अंतर्राष्ट्रीय सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज दिवस को हम 12 दिसंबर को मनाते हैं और इस दिवस को अंग्रेजी में हम कहते हैं international universal health coverage day. देखिए जो आपका अंतर्राष्ट्रीय सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज दिवस है ये संयुक्त राष्ट्र के द्वारा घोषित एक अंतर्राष्ट्रीय दिवस है और इसको हर साल 12 दिसंबर को मनाया जाता है। 2020 के लिए इसका विषय यानी थीम है health for all protect everyone. देखिए 12 दिसंबर 2017 को संयुक्त राष्ट्र ने अंतर्राष्ट्रीय सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज दिवस को जो है मनाए जाने की घोषणा की थी, तो इसको याद रखिएगा। और छठा प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय तटस्थता दिवस जो है ये किस तिथि को मनाया गया? तो देखिए अंतर्राष्ट्रीय तटस्थता दिवस को हमने मनाया 12 दिसंबर को। देखिए अंतर्राष्ट्रीय तटस्थता दिवस जो आपका है इसकी आधिकारिक घोषणा फरवरी 2017 में संयुक्त राष्ट्र महासभा के प्रस्ताव के द्वारा की गई थी और ये जो है इसी वर्ष पहली बार 12 दिसंबर 2017 को मनाया गया था। तो 2017 में पहली बार मनाया गया था अंतर्राष्ट्रीय तटस्थता दिवस यानी कि इंटरनेशनल डे ऑफ न्यूट्रलिटी। सातवां प्रश्न है कि केंद्र सरकार ने भारत में वायरलेस कनेक्टिविटी को बेहतर बनाने और भारत भर में सार्वजनिक स्थानों पर फ्री वायरलेस इंटरनेट का मार्ग प्रशस्त करने के लिए किस योजना को शुरू किया है? तो देखिए इस योजना का नाम है पीएम वाणी योजना। याद रखिएगा केंद्र सरकार ने भारत में वायरलेस कनेक्टिविटी को बेहतर बनाने और भारत भर में सार्वजनिक स्थानों पर फ्री वायरलेस इंटरनेट मार्ग का का मार्ग जो है प्रशस्त करने के लिए पीएम वाणी योजना को शुरू किया है। पीएम वाणी का पूरा नाम है प्रधानमंत्री वाईफाई एक्सेस नेटवर्क इंटरफेस। देखिए प्रधानमंत्री की जितनी भी योजनाएं हैं इसका फुल फॉर्म एग्जाम में पूछने की बीमारी आजकल चल रही है। तो पीएम वाणी योजना का पूरा नाम क्या है? प्रधानमंत्री वाईफाई एक्सेस नेटवर्क इंटरफेस। और ये जो आपकी पीएम वाणी योजना है ये किसी भी व्यक्ति को आवासीय क्षेत्र में या फिर किराने की दुकान के मालिक से लेकर चाय की दुकान के जो विक्रेता होंगे उन तक जो है सार्वजनिक वाईफाई हॉटस्पॉट स्थापित करने और वाईफाई सेवाएं देने में सक्षम बनाएगी। आठवां प्रश्न है कि हाल ही में किसने अपने विकासशील सदस्य देशों के लिए Asia Pacific vaccine access facility नामक एक पहल का शुरुआत किया है? तो देखिए अभी हाल ही में एशियाई विकास बैंक ने जो है Asia Pacific vaccine access facility नामक एक पहल की शुरुआत की है। और जो आपका एशियाई विकास बैंक यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक है, तो देखिए इसने अपने विकासशील सदस्य देशों के लिए Asia Pacific vaccine access facility पहल के लिए अभी हाल ही में 9 बिलियन अमेरिकी डॉलर की राशि जो है आवंटित भी की है। और जो आपका एशियन डेवलपमेंट बैंक है, देखिए इसका मुख्यालय है फिलीपींस के मांडुलियांग में। इसके प्रेसिडेंट है मात्सुगो अस्कावा और इसकी स्थापना हुई थी 19 दिसंबर उन्नीस सौ छियासठ को। नौवां प्रश्न है कि भारत पांचवें भारत जल प्रभाव शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया? तो देखिए पांचवें भारत जल प्रभाव शिखर सम्मेलन का जो उद्घाटन है ये किया रतन लाल कटारिया ने। देखिए अभी हाल ही में जो आपका इंडिया वाटर इम्पैक्ट समिट यानी कि भारत जल प्रभाव शिखर सम्मेलन 2020 था, इसका जो आयोजन है ये राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन और गंगा नदी बेसिन प्रबंधन तथा अध्ययन केंद्र के द्वारा पानी से संबंधित मुद्दों और ग्रह के सबसे कीमती संसाधन को बचाने के लिए जो है उठाए गए कदमों पर चर्चा के लिए किया गया था। देखिए रतन लाल कटारिया कौन है जिन्होंने इस सम्मेलन का उद्घाटन किया? ये भारत के केंद्रीय जल शक्ति राज्य मंत्री हैं। और जो आपका 2020 का ये इंडिया वाटर इम्पैक्ट समिट था यानी कि भारत जल प्रभाव शिखर सम्मेलन था, देखिए इसको वर्चुअली आयोजित किया गया था और इसकी थीम थी earth Ganga river conservation synchronise development. और दसवां प्रश्न की हाल ही में किसकी एक सौ अड़तीसवीं जयंती के उपलक्ष्य में अंतर्राष्ट्रीय भारतीय महोत्सव का आयोजन किया गया था? तो देखिए एक सौ अड़तीसवीं जयंती थी सुब्रमण्यम भारती की। ये कौन थे? सुब्रमण्यम भारती जो ये तमिलनाडु की एक प्रख्यात लेखक, कवि और पत्रकार थे। और जो आपका ये अंतर्राष्ट्रीय भारतीय महोत्सव था, देखिए इस महोत्सव का जो आयोजन है ये वनवेल कल्चरल सेंटर के द्वारा किया गया था। इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी ने किया था। और इस महोत्सव में प्रसिद्ध लेखनी लेखक जो है सेनी विश्व विश्वनाथन को 2020 का भारतीय पुरस्कार भी दिया गया। तो अगर एग्जाम में पूछा जाए कि 2020 का भारतीय पुरस्कार किसको दिया गया, ये दिया गया सेनी विश्वनाथन को। और इस भारतीय पुरस्कार को जो है कालानुक्रमिक क्रम में जो आपके सुब्रमण्य भारती इनके उत्कृष्ट कार्यों को संकलित करने का श्रेय दिए जाने वाले व्यक्ति को दिया जाता है। तो ये डिटेल्स याद रखिएगा। अगर एग्जाम में पूछा जाए कि अभी हाल ही में किसकी एक सौ अड़तीसवीं जयंती के उपलक्ष्य में अंतर्राष्ट्रीय भारतीय महोत्सव आयोजित किया गया, तो इनका नाम क्या है? सुब्रमण्यम भारती, जो कि एक तमिल लेखक और कवि और पत्रकार थे। और इनके नाम से एक पुरस्कार वितरित किया जाता है, इसका नाम है भारतीय पुरस्कार और इसके विनर रहे इस साल सेनी विश्वनाथन।
ग्यारहवां प्रश्न कि हाल ही में किस देश के फुटबॉलर पाओलो रोसी का निधन हो गया? तो देखिए जो आपके पाओलो रोसी हैं ये जो है इटली के फुटबॉलर थे और वर्ष उन्नीस सौ बयासी के विश्व कप में छः गोल करने वाले जो आपके ये इटली के पाओलो रोसी हैं, ये एक ही वर्ष में विश्व cup, golden boot, golden ball और बैलन डी'ओर पुरस्कार जीतने वाले इतिहास के एकमात्र पुरुष भी हैं। तो इसलिए इनका नाम इंपॉर्टेंट बन जाता है। याद रखिएगा इटली के एक फुटबॉलर थे पाओलो रोसी, इनका भी हाल ही में निधन हो गया है। तो ये थे आपके आज के सभी महत्वपूर्ण Current Affairs. और अब हम बात कर लेते हैं आज के सभी क्वेश्चन पे। तो देखिए अगर आप वीडियो को लाइक करना भूल गए तो तुरंत लाइक कर दीजिए, क्योंकि आजकल लाइक कम हो जा रहे हैं, आप लोग लाइक करना भूल जा रहे हैं, उसको तुरंत लाइक कीजिए और इसके लिंक को कॉपी करके वीडियो देखने के बाद शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। देखिए पहला प्रश्न आपके लिए कि हाल ही में किस बैंक ने आत्मनिर्भर महिला स्वर्ण योजना शुरू की है, बताइए। दूसरा प्रश्न है कि अमेरिकी कंपनी वालमार्ट ने किस देश से वर्ष 2027 तक 10 अरब डॉलर का निर्यात करने की घोषणा की है, बताइए। और तीसरा कि फिक्की इंडिया स्पोर्ट अवार्ड 2020 में किसे sport person of the year का पुरस्कार दिया गया, बताइए। चौथा प्रश्न है कि वर्ष 2020 का युवा गणितज्ञ रामानुजन पुरस्कार किसे दिया गया, बताइए। देखिए ये सभी प्रश्न जो है आप इसको कल का वीडियो देख के रिवाइज कर सकते हैं और ये काम आप कर लिया कीजिए। बहुत सारे लोग रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि इस वीडियो के शुरू में जो है कल के Current Affairs को मतलब उसका आंसर बताइए। देखिए वीडियो काफ़ी लंबा हो जाता है, मज़ा नहीं आता है। तो जितने भी प्रश्न मैं आपको लास्ट में पूछता हूँ ये आप जो है पिछले एक दिन पहले का जो Current Affairs सेशन होता है उसको देख के तुरंत रिवाइज कर डाला कीजिए। रिवीजन बहुत मस्ट होता है किसी भी टारगेट को फिक्स करने के लिए, ठीक है, मतलब किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए कितना भी पढ़ लीजिए अगर रिवीजन नहीं करवा रहे हैं आप तो उसका कोई मतलब नहीं है। तो आज का वीडियो अगर आप देखते हैं तो आप एक दिन पहले का भी वीडियो देख के उसको तुरंत रिवाइज कर डालिए कि हमने पिछले दिनों में क्या पढ़ा था। पांचवा प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य में राष्ट्रीय दिव्यांग सशक्तिकरण केंद्र का उद्घाटन किया, बताइए। तो इसी के साथ आज का Current Affairs समाप्त होता है। कल फिर मिलेंगे कल के साथ। वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा, जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। तो इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।